इसे देकर मुझे वो पुराना गाना याद आ रहा है वो कहते थे न बहारो फूल बर्साओ मेरा महभूब आया है और ये गाना बिल्कुल इसी सुच्चोशन मुझे देकर आपको क्या लगता है मैं कहां पर हूँ जपैन में क्योंकि ये सारे वीडियोस आपने जपैन से देखियों हैं लेकिन जपैन नहीं ये कोपन हैगा नहीं झाल बजाए लेकर लेकर देखियों है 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 यूटीव फैमली कैसे आप सब लोग मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छी होंगे आज मैं आपको लेकि आयों एक ऐसी जगह में जो कोपने अगन में सबसे ज़्यादा इस टाइम चर्चा में और यह चर्चा इसलिए है क्योंकि हर एक बंदा यहां पर आ रहा हूं जिए कबर स्थान और अपको लेकिन यह जब आपको मैं दिखाऊंगा और इस टाइम यह हमारे आफिस में क्या हर जग़ा कोपन अगन में हर एक बंदा यहां पर जाना चाहता है और आना चाहता है क्योंकि यह कुछ दिनों के लिए होता है बाद में ये खत्म हो जाती है जोले जादा देर ना करते हो अपको आपकर लखे चलता हूं लेकिन यहां से जाने के लिए हमें कुछ दूर साथ चलना पड़ेगा पको मैं आपको दिखाता हूं यहां से सिर्फ हमें मुंझे लगता है पानसो मीटर दूर हमें जहां से चलना बढ़ेगः चली वहां पछलते हैं फिर आपको दिखाता हूं यहां उ students इस जगा का जो एड्रेस हा न वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और इसे कहते हैं बिस्पिबेया सेमेटरी कुछ लोग अपने शादिगां पर कुछ लोग अपने शादी हैं वह थैंड कि I don't know यह फोटो शूट करवा रहे हैं, यह देखिए इसपी सुटके ने सुटकेट मुझे देखिको क्या लगता है कि मैं कहा बहुँ हूँ जेपैन में व्रेल सुल्स क्लिज़ धार लेकिन आपको में बढ़ाद हुए जैपैन में नहीं डेन्वार्क काम अपिशे टेहिए है यह सब आ कर से myślę देख रहे हैं ये कोई छावडन नहीं यह जड़िये सेवी खिड Critiبة में आराम से सोय हुए है लेकिन यह लोग देखने आया हुआ है इस चीज को जो साल में सिर्फ एक बार नजर आखिए लेकिए कितनी सुन्दर लग लिए लेकिए और यह कोपन है नंगरी हिड़न जैम है अच्छा कहीं लोग ना यहां पर अपने परी वैडिंग शूट्स भी करवा रहे होते हैं कहीं लोग फोटो शूट करवा रहे होते हैं क्योंकि जिस तरह का यह मोहल बना होता है यह आपको बार बार नहीं देखता क्योंकि साल में सिर्फ इसी टाइम के लिए यह होता है क्योंकि बोचा यह होते हैं तरह क्योंकि इस अगर आप लेन्मांग प्लान कर रहे हैं आने का अभी तो मैं आपको बदा दूँ कि यह मस्ट विसिट प्लेस है आपको यहां पर जरूर आना जाहिए आपकी आप यह देख सकें कि जपान के अलावा भी यह जग ऐसी है प्लेस है क्योंकि यह साल में बस एक ही बार चैरी ब्लासम आते हैं और जो पूरा जो एरिया ना यह वला आप देख लो पूरा जो एरिया पूरा फूलों से बरशाता है इसे देखर मुझे एक वह पुराना गाना याद आ रहा है वो कहते थे ना बाहरो फूल बरसाओ मेरा महभूब आ है और यह गाना बिल्कुल इसी सुच्योशन पर लगता है और यहां पर लोग अपनी प्री वैडिंग फोटो शूट भी करवा रहे हैं पुराने जमाने में यह भी कहते हैं कि कपरीस्तानों में फूल नी खिलते हैं फूल चड़ते हैं लेकिन यहां पर यह उलता है यहां यह मस्ट विजिट प्लेस है और यह एक पिंक टनल सी बन चुकी है इस साइन का मतलब है कि आपने यहां पर बैठना नहीं है अराम नहीं करना है अब हम इस चर्च के सामने आगे हैं और यह चर्च बिलकुल उस सामने ही है जब आप वहां से बाहर आओगे तो आप देख सकते हैं इस चर्च को भी अपो और अपने आप में ही एक कफी सुन्दर सी चर्च दिखती है जब आप आओ तो फिर यहां पी एक बार चक्कर दूर लग रहा ना हम तो आगे चलते हैं और देखते हैं अगर चर्च खुली हुई है तो चर्च में भी चलते हैं उस चर्च को भी थोड़ा सा अंदर से देखते हैं के अंदर से कैसी है चलिए वहां पर चलते हैं कर दो आप दो प्रेखते हैं झाल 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 झाल